नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Bani में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करते हैं कि आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज बात करेंगे attitude वाली लड़की भी हो जाएगी आपकी दीवानी। अगर आप किसी से बेहद मोहब्बत करते हैं, किसी के दीवाने हैं, किसी के प्यार में पागल हैं और आप चाहते हैं कि वह व्यक्ति भी आपका दीवाना बन जाए, वह व्यक्ति भी आपके प्यार में पागल हो जाए, वह व्यक्ति भी पूरी तरह से आपका दीवाना हो जाए, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं। अगर आपकी जिंदगी में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसे आप बेहद मोहब्बत करते हैं, जिसके दीवाने हैं, जिससे बेहद प्यार करते हैं और वह व्यक्ति आपको बिल्कुल भी भाव नहीं दे रहा, चाहे वह लड़का है चाहे वह लड़की है, आपको अगर वह व्यक्ति बिल्कुल भी भाव नहीं दे रहा है, आपको बुला नहीं रहा, आपसे attitude दिखा रहा है, आपको इग्नोर कर रहा है, आपके प्यार को समझ नहीं रहा और आपका उस व्यक्ति के बिना रहना अब मुश्किल हो चुका है, आप पूरे तरीके से उसके प्यार में और आप चाहते हैं कि वह व्यक्ति आपके प्यार को समझे, आपके प्यार को माने और उसी तरीके से आपका दीवाना हो जाए जिस तरीके से आप उसके दीवाने हैं, तो उसके लिए आपने ज्योतिष शास्त्र क्या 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 उपाय करना है। ये उपाय बेहद प्रभावशाली है। ये उपाय किसी को पल भर में अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए, पल भर में अपना दीवाना बनाने के लिए, अपने प्यार में पागल करने के लिए या फिर अपने रोगों से मुक्ति पाने के लिए भी इसका उपाय किया जाता है। अगर आपको कोई रोग है, बड़े समय का रोग है और वो दूर नहीं हो रहा है, तो उसके लिए भी ये उपाय किया जा सकता है। तो उसके लिए ये उपाय, यही चीज सामग्री इस्तेमाल होगी, लेकिन जो उपाय होगा वो थोड़ा सा अलग होगा। अगर आप वैसा कुछ उपाय जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। लेकिन आज बात करते हैं किसी को पल भर में अपनी तरफ अट्रैक्ट, अपनी तरफ आकर्षित और अपने प्यार में दीवाना बनाने के लिए आप क्या कर सकते हैं। इसके लिए आपको गूंजे के बीज चाहिए होंगे। गूंजा के बीज, ये एक प्रकार की लता के बीज होते हैं, इसे गूंजा के बीज कहा जाता है। इसे आप पूछ सकते हैं या सर्च कर सकते हैं इसके बारे में, तो आपको आराम से पता लग जाएगा। तो गूंजा के बीज का आपने क्या इस्तेमाल करना है, इसे आपने शुक्रवार के दिन गूंजा के पांच बीज लेने हैं। पांच बीज को आपने लाल कलर के कपड़े में, लाल रंग के कपड़े में पांच बीज रखने हैं और पोटली बनाकर इसे पांच दिनों तक अपने पास रखना है, अपनी जेब में, अपने पर्स में, किसी भी तरीके से, लेकिन पांच दिन तक अपने पास रखना है। तो पांच दिन के बाद छठे दिन सुबह सुबह के समय आपने क्या करना है, एक मिट्टी का दीपक लेना है, मिट्टी का दिया लेना है, उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालना है, थोड़ा सा आपने शहद डाल देना है और पांच गूंजा के बीज भी डाल देने हैं और इस दिए को आपने जला लेना है। इस दिए को जलाने के बाद जिस भी व्यक्ति को अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं उस व्यक्ति का नाम एक सौ आठ बार उस दिए को देखते हुए बोलना है।
उसके बाद आपने ये दिए को जलते रहने देना है जब तक ये जलता है। इसको अपनी तरफ से बुझाने की कोशिश नहीं करनी है। अगर किसी हवा से बुझ गया है या अपने आप बुझ गया है तो उसको दोबारा जलाने की जरूरत नहीं है, अपने आप बुझना चाहिए, आपने कोशिश करके नहीं बुझाना। तो अगर ये अपने आप, जब भी ये अपने आप बुझ जाएगा तो उसके बाद ये जो दिया होगा इसको घर से किसी दूर, किसी पे, कोई भी पेड़ हो, उस पेड़ के नीचे की जो मिट्टी होगी वहां पर दफना कर आ जाना, या, या पेड़ के नीचे, नीचे की साइड में आप रख कर भी आ सकते हैं, लेकिन कोई पेड़ के नीचे हो और कहीं जगह नहीं रखना। और इसे आपने छठे दिन इस उपाय को करना है। पहले 5 दिन इसे अपने पास रखना है, छठे दिन ये उपाय को करना है। आप देखेंगे ये स्पेशली इसमें वर्क करता है कि अगर कोई व्यक्ति आपसे गुस्सा है, आपसे नाराज है, उसे मनाना चाहते हैं, या जिस व्यक्ति को बेहद मोहब्बत करते हैं वह आपको भाव नहीं दे रहा, वह आपको समझ नहीं पा रहा, वह आपकी बात नहीं मान रहा, वह आपके प्यार को नहीं समझ पा रहा, तो आप ये उपाय कर सकते हैं। यानी कि आप इसके लिए नहीं कर सकते कि अगर आप पहले से ही मान चुके हैं शादी के लिए, प्यार बढ़ाने के लिए, इसके लिए नहीं। अगर किसी को मनाना चाहते हैं प्यार के लिए, अगर कोई नाराज है उसे मनाना चाहते हैं, या फिर किसी से बेहद मोहब्बत करते हैं और वो आपको ध्यान नहीं दे रहा, आपको इग्नोर कर रहा है, आपको भाव नहीं दे रहा है, आपकी बात को समझ नहीं रहा है, तो आप ये उपाय कर सकते हो। और आप देखेंगे इससे वह व्यक्ति आपकी तरफ आकर्षित हो जाएगा, आपके प्यार में दीवाना हो जाएगा। जिस तरीके से आप उसके प्यार में दीवाने हैं उसी तरीके से वह आपके प्यार में दीवाना हो जाएगा। उपाय बेहद प्रभावशाली है, इसे कोई भी कर सकता है। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, इसे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।